जी हां दोस्तों, ipl 2022 की सबसे बड़ी नीलामी Ishan Kishan के रूप में 23 साल का युवा विकेटकीपर बल्लेबाज बिका है 15 करोड़ 25 लाख में, जहां पर मुंबई इंडियंस की टीम ने इन्हें फिर से अपने खेमे में शामिल किया। आपको बता दें दोस्तों किस तरीके से भारतीय टीम में एंट्री कर चुके बाएं हाथ के इस बल्लेबाज को पिछले साल ही मुंबई इंडियंस ने रिलीज किया था। Ishan Kishan के लिए सबसे पहले मुंबई इंडियंस ने बोली लगाई, फिर पंजाब किंग्स ने दाव खेला, इससे बोली फौरन छह करोड़ तक चली गई। फिर गुजरात टाइटंस गुजरात टाइटंस की टीम ने इन पर बोली लगाई और दस करोड़ के पार कर दिया। इसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद की टीम रेस में शामिल हो गई और मुंबई और हैदराबाद के बीच जोरदार टक्कर रही, मगर आखिर में हैदराबाद की टीम ने 15 करोड़ पर जा रहा हार मानी, तो वहीं 15 करोड़ 25 लाख में मुंबई इंडियंस की टीम ने इन्हें अपने खेमे में शामिल कर लिया। आप सभी को बता दें किस तरीके से 2016 में भारतीय टीम अंडर 19 को विश्व कप के फाइनल तक ले जाने वाले Ishan Kishan ने इस लीग में पिछले चार सालों में जोरदार उछाल हासिल करी है। Ishan Kishan साल 2018 से ही लगातार मुंबई इंडियंस का हिस्सा थे। हालांकि उन्हें सबसे पहले 2016 की नीलामी में गुजरात लायंस ने खरीदा था। सिर्फ दो साल के लिए आईपीएल के हिस्सा रही अहमदाबाद की इस फ्रेंचाइजी ने तब करीब 18 साल के ईशान को 20 लाख के बेस प्राइस पर खरीदा, वही 35 लाख की बोली लगाकर खरीदा था। वे दो साल तक इस फ्रेंचाइजी का हिस्सा रहे, लेकिन एक भी मैच नहीं खेले। फिर 2018 की बड़ी नीलामी में जहां मुंबई इंडियंस ने सबको पीछे छोड़ते हुए 6 करोड़ 20 लाख रुपए की ऊंची कीमत पर Ishan Kishan को खरीदा था। आपको बता दें दोस्तों किस तरीके से Ishan Kishan का बेहतरीन प्रदर्शन रहता है। आईपीएल की बात करें तो साल 2018 और 2019 में उनके बल्ले से साल 2018 में जहां 275 और 2019 में 101 रन निकले थे, वहीं पिछले कुछ सीरीज और मुकाबले में जबरदस्त इनकी परफॉर्मेंस रहे और विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में भी बेहतरीन है। तो shreyas अय्यर की बोली 12 करोड़ 25 लाख लगी, जहां कोलकाता नाइट राइडर ने उन्हें खरीदा। वहीं Ishan Kishan की बोली लगी 15 करोड़ 25 लाख, अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी डे वन के। Next9sports की रिपोर्ट।